मोतीचूर के laddu तो किसे नहीं पसंद होते हैं, लेकिन सबकी यही प्रॉब्लम होती है कि मोतीचूर के लिए हमें मोती बनाने में बहुत दिक्कत होती है। उसके लिए हमें झारा चाहिए होता है, अनेकों प्रकार की परेशानियाँ आती हैं। तो आज मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ बिना झारे के बहुत ही मज़ेदार सी ये मोतीचूर की laddu. आ गया ना आपके मुँह में भी पानी? तो चलिए बनाते हैं इसे, देखते हैं कैसे बनाना है। तो आज की मोतीचूर की laddu बनने वाली है चने दाल से। जी हाँ, बिल्कुल चने दाल से ही हम बना करके तैयार करेंगे। तो इसके लिए चना दाल को हमने रात भर के लिए फूलने के लिए रख देना है। एक कप चना दाल लिया है मैंने और इसे बिना पानी डाले इस तरीके से कोर्सली ग्राइंड कर लेना है, बिल्कुल दरदरा इस तरीके से। आप देख सकते हैं एक दो दाल छूट गई है तो कोई दिक्कत नहीं है, बाद में इसे हम दोबारा पीस लेंगे। तो ये देखिए इस तरीके से इसे हमें इस तरीके की छोटी-छोटी टिकिया का शेप दे देना है। ये देखिए बहुत ज़्यादा मोटा नहीं करना है, बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है। ये देखिए इस तरीके से मैं सारे बना लूँगी और ये मैंने बना लिए हैं। अब दूसरी तरफ मैंने यहाँ पे घी गर्म होने के लिए रखा था। तो अगर आपको हलवाई वाला टेक्सचर चाहिए, हलवाई वाला टेस्ट चाहिए तो आप इसे घी में ही फ्राई करिएगा। और इसके बाद इसे हम इस तरीके से डालते हुए हाई मीडियम फ्लेम पे इस तरीके से फ्राई कर लेंगे। थोड़ा देर हाई कर लीजिए फ्लेम को, थोड़ा देर मीडियम कर लीजिए और हमें इसका कलर नहीं चेंज करना है, बस हल्का सा ये थोड़े से कड़े हो जाए, बस उतना ही हमें इसमें निकाल लेना है इसे। तो ये देखिए सारे फ्राई मैं इसी तरीके से कर लूँगी। ये देखिए मैंने कर लिया, मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ, अंदर से भी बिल्कुल ये पक चुके हैं। ये देखिए बिल्कुल इस तरीके से। तो अब इसे हम ठंडा होने के लिए रख देंगे। जब ये ठंडे हो जाएंगे तो इसे हम तोड़ लेंगे और इस तरीके से टुकड़े कर लेंगे और टुकड़े करने के बाद हमें फिर से इसे पीस लेना है। तो अब की बार हमें कैसे पीसना है, बिल्कुल दरदरा। एक बार मिक्सी चलाइए, फिर रुकिए, फिर चलाइए, फिर इस तरीके का आपको टेक्सचर मिल जाएगा। एक साथ चला देंगे तो इसका एक पाउडर फाइन हो जाएगा। तो हमें इस तरीके का टेक्सचर वाला चाहिए। अब यहाँ पे मैंने जो सेम घी में मैंने फ्राई किया था उसमें से सारे घी निकाल दिए हैं। वन से टू टेबल स्पून घी छोड़ दिया है। और इसके बाद जो हमने इस तरीके का क्रम्स बनाया है, जो हमने चना दाल का क्रम्स बनाया है, उसे हमें इस, इसमें थोड़ा सा फ्राई कर लेना है। इन केस कहीं थोड़ा बहुत कच्चा रह गया तो ये इसमें भुन जाएंगे। बहुत ज़्यादा नहीं भुनना है हमें, मीडियम फ्लेम पे इसे दो से तीन मिनट के लिए इस तरीके से सौते कर देंगे। तो आप देखेंगे कि इसका जो दाना है वो एक एक खिला खिला नज़र आने लगेगा। तो बिल्कुल इसी तरीके से हमें फ्राई कर लेना है। मैं आपको दिखाती हूँ पास से। ये देखिए बिल्कुल भी इसमें कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, बहुत ही अच्छे से इसका जो टेक्सचर है बिल्कुल मोतीचूर वाला बन जाएगा। तो अब इसे रखेंगे हम साइड में और दूसरी तरफ मैंने सेम पैन में ले लिया है आधा कप पानी और एक कप डाला है चीनी। तो जितना हमें चीनी डालना है आ, उसका आधा पानी डालेंगे। तो यहाँ पे मेरा कैमरा थोड़ा ऑफ हो गया था इसलिए नहीं शूट हो पाया। और इसी के साथ मैंने यहाँ पे एक चौथाई चम्मच पाउडर कलर ऐड कर दिया है, ऑरेंज कलर। तो यहाँ पे इसके बाद इसमें थोड़ा सा फ्लेवर के लिए दो तीन इलायची को मैंने इस तरीके से कूट करके ऐड कर दिया है। देखिए इसका कलर मैं आपको दिखा देती हूँ।
और जो चीनी है वो क्रिस्टलाइज ना हो, मतलब कभी-कभी ऐसी होती है ना कि जो चीनी होती है वो जमने लगती है, तो वैसा ना हो, इसलिए हम इसमें चार से पाँच बूंद नींबू के ऐड कर देंगे। बस चाशनी हमारी तैयार हो गई है, हल्की सी चिपचिपी हो जाए, बस उतना ही हमें इसे पका लेना है। और इसके बाद जो हमने चना दाल को भून के रखा था उसे भी हमें इसमें ऐड कर देना है। और ऐड करने के बाद दो से तीन मिनट के लिए हमें इसी तरीके से इस साथ में पका लेना है। थोड़ा सा फ्लेम को आप लो ही रखिएगा, तभी आप इसे पकाइएगा दो से तीन मिनट के लिए, तो बहुत ही अच्छे से ये पक जाएंगे। और पकने के बाद इस तरीके से फैला दीजिए और फैलाने के बाद दस से बीस मिनट के लिए आप इसे छोड़ दीजिए इसी तरीके से। तो देखिए बीस मिनट हो चुके हैं लगभग और ये हमारा बिल्कुल मोतीचूर का laddu बन के तैयार है। आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर बिल्कुल वही टेक्सचर आया है जो हम मोतीचूर वाला laddu में देखते हैं। ये देखिए एक एक दाना आपको खिला खिला नज़र आएगा, एक एक दाना आपको अलग अलग नज़र आएगा। अब इसमें मैंने थोड़े से ऐड कर दिए हैं, ये तरबूज के बीज हैं, ऑप्शनल है, आप ड्राई फ्रूट्स कोई भी ऐड कर सकते हैं या फिर स्किप भी कर सकते हैं। अब हमारा जो laddu है वो एक साइज़ का बने, इसके लिए मैंने एक चम्मच ले लिया है, उसकी मदद से हम इस तरीके से निकाल लेंगे। और ये लीजिए बन के तैयार है हमारा बहुत ही मज़ेदार सा ये motichoor का laddu. आप देख रहे हैं कितना बढ़िया इसमें शाइनिंग आया है, इतना बढ़िया इसका टेक्सचर आया है। तो यहाँ पे मैंने इतने सारे बना करके तैयार कर लिए हैं। ये देखिए मैं आपको पास से दिखाती हूँ, बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही डिलीशियस सी ये हमारी रेसिपी बनके तैयार हो गई है। तो अब घंटों मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है, बस दाल फुलाइए और इस तरीके का laddu आपका तैयार है। एकदम दानेदार, एकदम वही टेक्सचर आपको मिलेगा। ये देखिए। तो I hope आज की रेसिपी आपको अच्छी लगी होगी। रेसिपी अच्छी लगी तो मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Till then take care and bye.